सब्सक्राइब करें कामता साइबर टीवी को और लेटेस्ट वीडियो और अपडेट्स के लिए बेल आइकन को दबाना न भूलें नमस्कार दोस्तों मैं राजेस कामता साइबर टीवी पे फिर से आपका एक बार स्वागत करता हूँ आज की स्विडियो में मैं आपको बतलाओंगा कि साइबर क्राइम सेल और पुलीस इस्टेशन में क्या अंतर होता है आएकशली कई सारे लोगों का ये क्वाईर ठा वो जानना चाहते हैं कि पुलीस इस्टेशन और साइबर सेल में क्या अंतर है और यदि इस तरह की घटना हो जाती है तो हमें पहले कहां जाना चाहिए तो आज की सुडियो को आप सूरुज से अंतक देखिए मैं इनी विश्व पे आप से बात करने वाला हूँ Actually, Cyber Crime Sale क्या होता है? Police Station क्या होता है? इसको पहले मैं define करता हूँ और इसके बाद मैं बतलाओंगा कि आपको जाना कहा है? Cyber Crime Sale वैसा Sale होता है जहां Cyber Crime से related मामलों की investigation की जाती है, जहां इसकी जाच होती है लेकिन Cyber Crime Sale में कभी भी आप report नहीं कर पाते हैं, वहाँ पे F.I.R. करने की सुविधार नहीं होती है maximum वहाँ पे आप application दे सकते हैं, वहाँ पे जाके आप information दे सकते हैं लेकिन यदि आप चाहते हैं उस मामले में F.I.R. करना तो उसके लिए आप Cyber Sale में F.I.R. नहीं कर सकते हैं Cyber Sale सिर्फ आप report वहाँ पे कर सकते हैं, वहाँ सूचना दे सकते हैं या वहां से इस तरह के मामलों में कोई जानकाड़ी प्राप्त कर सकते हैं और यदि आप चाहते हैं कि साइबर क्राइम से रिलेटेड मामलों में FIR करना तो उसके लिए आपको जाना पड़ेगा पुलिस इस्टेशन में Actually किसी भी मामले में चाहें वो साइबर क्राइम का मामला हो या अन्य कोई अपराद से सम्मनित मामला हो उसमें जो FIR होती है वो सिर्फ ठाने में होती है पुलिस इस्टेशन में होती है तो इसलिए यदि आपको कभी साइबर क्राइम से रिलेटेड मामले में FIR करना हो या इस त चाहिए जब आप वहां पे F.I.R कड़ा देते हैं कई बार पुलिस वहां की सप्चम होती है खुद उसका इंवेस्टिगेशन करती है और क्रिमनल को पकरती है और आगे की करवाई होती है और यदि पुलिस को लगती है पुलिस एस्टेशन के आफसर्व को ऐसा लगता है कि इसमें टेकनिकल सपोर्ट लेना है तब वो साइबर क्राइम सेल से वहां से टेकनिकल सपोर्ट करते हैं तो इस तरह से यदि आपको कभी इसकी आशकता हो तो आप साइबर क्राइम सेल में जाने से पहले आपको पुलिस एस्टेशन में जाना चाहिए जितनी भी आपके पा को होता है साइबर क्राइब Hamilton कोग scy fragen से इसमें डारेक्ट लिमन अकी नहीं कर पाएगी को क्छा एंड्या में कई sr हैं जहां में जहां पर साइबर उसनोह जाएं तो जहां भी लिए जाएं पर सिर्ल तरפहन हैं वहाँ पर आता सकते हैं वहाँ त 네ल सता है और वैसी इस्तिति में सारा process आपका वही से हो जागा और वहीं FHR होगा, वहीं जाच होगा और वहीं से आपकी सारे प्रक्रिया होगी और उसके लिए आप उस जगह क इस्तमाल कर सकते हैं और आपके लिए वहाँ पर वो सारी सुग्धा दें मिल जाएंगी साइबर से भी रिलेटेड या फिर आपके F.I.R. से समंदी जो भी मामला होगा तो इस तरह से आप समझ पायोंगे कि साइबर क्राइम सेल क्या होता है सेल मिन्स वैसा जगा जहां पे सिर्फ उस पे काम हो सकता है वहां पे F.I.R. नहीं हो सकता है जहां पुलिस इस्टेशन होगा F.I.R. वहीं पे होगा उमीद है आपको यह समझ में आ गया होगा कि हमें साइबर क्राइम सेल और पुलिस इस्टेशन में क्या नतर है हमें पहले कहां जाना चाहिए और किस तरह से अपने F.I.R. के लिए हमें क्या करना चाहिए यदि ये वीडियो अच्छे लगी हो तो प्लीज इसे लाइक कीजिए, सेयर कीजिए और यदि आपने अभी तक हमारी शैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर ले ताकि साइबर एवरनेस से रिलेटेड जब भी मैं कोई वीडियो बनाओ उसकी नोटिफिकिशन आपको मिलती रहे धन्यवाद